Bollywood इंडस्ट्री के लिए ये साल अच्छा नहीं रहा। इस साल रिलीज हुई ज्यादातर फिल्में BOXOFFICE पर औंधे मुंह गिरी। दरअसल इस साल के शुरुआत में साउथ फिल्म आरआरआर और केजीएफ 2 ने हिंदी बेल्ट ऐसा हंगामा खड़ा किया कि Bollywood फिल्में BOXOFFICE पर चारों खाने चित्त हो गई। वहीं केजीएफ 2 ने तो ऐसा धमाल मचाया कि पूरा Bollywood हिलकर रह गया था। अब एक फिर ऐसा ही कुछ होने के संकेत मिल रहे हैं। बता दें कि 30 सितंबर को एक बार फिर BOXOFFICE पर हंगामा होने वाला है। इस बार मणि रत्नम की फिल्म पोन्नियन सेल्वन एक गणित बिगाड़ने आ रही है। इसी दिन ऋतिक रोशन और सैफ अली खान की फिल्म Vikram Vedha भी रिलीज हो रही है। मीडिया में चल रही रिपोर्ट्स की माने तो 500 करोड़ के बजट की पोन्नियन सेल्वन एक के आगे क्या 175 करोड़ की Vikram Vedha टिक पाएगी, यह एक बहुत बड़ा सवाल है। 2017 में आई साउथ फिल्म Vikram Vedha ने सिनेमाघरों में जबरदस्त हंगामा मचाया था। अब इसी का हिंदी लेकर आ रहे हैं डायरेक्टर पुष्कर और गायत्री। फिल्म में ऋतिक रोशन और सैफ अली खान लीड रोल में हैं। फिल्म को बायकॉट ट्रेंड से उतना खतरा नहीं है जितना इसी दिन रिलीज हो रही साउथ फिल्म पोन्नियन सेल्वन एक से है। रिपोर्ट्स की माने तो इस साल साउथ फिल्मों ने हिंदी बेल्ट में खूब कमाई की। मार्च और अप्रैल में रिलीज हुई आरआरआर और केजीएफ 2 ने देश के साथ विदेशों में भी जमकर कमाया। ऐसे में कहा जा रहा है कि यदि Vikram Vedha का कंटेंट इसी नाम से बनी साउथ फिल्म से अलग रहा तो इसके लिए BOXOFFICE पर टिक पाना मुश्किल होगा। इसकी सबसे बड़ी वजह से multi starrer film Ponniyin Selvan एक 500 करोड़ के बजट में बनी पोन्नियन सेल्वन एक में साउथ फिल्म इंडस्ट्री के एक से बढ़कर एक धुरंधर स्क्रीन पर नजर आएंगे। इसके अलावा फिल्म को चार चांद लगाने aishwarya rai बच्चन भी अहम रोल प्ले कर रही है। फिल्म में उनका डबल रोल है। पोन्नियन सेल्वन एक और Vikram Vedha वैसे तो अलग-अलग जोनर की फिल्में हैं। वहीं हाल ही में रिलीज हुए दोनों की फिल्म के ट्रेलर को सोशल मीडिया पर खूब पसंद किया गया। पोन्नियन सेल्वन एक की तुलना बाहुबली जैसी फिल्मों से की जा रही है। ट्रेलर जिस तरह के सीन्स दिखाएं वह वाकई कमाल के हैं। वहीं Vikram Vedha के ट्रेलर में एक्शन और थ्रिलर देखने को मिला। आरआरआर और केजीएफ 2 की तरह ही पोन्नियन सेल्वन एक को भी कन्नड़, तमिल, तेलुगु, मलयालम के साथ ही हिंदी में भी रिलीज किया जा रहा है। साउथ की फिल्में जो हिंदी में रिलीज हो रही है उनको हिंदी बेल्ट में काफी पसंद किया जा रहा है। हालांकि Vikram Vedha भी अन्य भाषाओं में रिलीज की जाएगी। बात एस एस राजामौली की फिल्म आरआरआर की करें तो फिल्म इसी साल मार्च में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। फिल्म को साउथ के साथ हिंदी बेल्ट में भी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। 550 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 1200 करोड़ रुपए की कमाई की थी। वहीं बात केजीएफ 2 की करें तो इस फिल्म ने BOXOFFICE पर किसी भी Bollywood फिल्म को टिकने तक नहीं दिया था। महज 100 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 1250 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था।